नमस्कार, आज हम फिर जन्ता की समस्याओं को लेकर आपके बीच उपस्ते दूए हैं, इसी बीच में हम बात करते हैं, हमारे बीच, हमार सिंग गौरिया जी, जाने माने पत्रकार और समाज से भी हैं, यही हम उनसे बात करते हैं. रन्यवाद मनीश भाई, जैसा कि आपने इस बार की एपिसोड में राजस सुभवाद की कारपरणाली को लेके जन्ता की बीच में वो जन्ता सुभवाद करने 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 दिया हैं, तो राजस सुभवाद के बारे में मैं जहां तक नरसिंपुर की राजस सुभवाद की बात क तरहों से अच्छी तरह से देखिया समझी जा सकती है। लोग नामांतरांग, खोती और अपने सीमांकन को लेके इस कदर परिसान हैं, महीनों, सालों चक्कर लगा रहा हैं, कि उनकी सुनवाई नहीं की जा रही है। यहां तक की कई मामले तो ऐसे हैं, कि गलती यहां के राजस्विबाद के पटवारी, आराई और यहां तक की नायक तैसिलदारों ने की है। और इस गलती का जो पई नाम है, वह यहां की भोली वाली गंता, इस जिले की गंता भोग रही है। जावा खारियालायों में बैठा रहता है, और उस कुसाम को जब वो जाता है, उसका काम नहीं होता, तो उसका जो दर्थ है, वह इन तब जिले को भयान है। सरकार तो कहती है कि हम लोग सेवा गारंटी के तहट कुछ है, समय निश्चित किया है, उस समय के अंदर ही हम लोगों को सेवा परदान करते हैं। सरकार जो बाते हैं कर रहे हैं, लोग सेवा गारंटी, जन्वा अबियान और जिसमे अधिकार है, उनकी समीग सेकर में को सरकार को बास्त बिखता पता चल जाएगी कि राजस सुभेबात की क्या चल रही है। जिस तरीके के अभियान और जिस तरीके की समय सीम वाली बात की जाती है यह आम जंता से जाके जब पूछोंगे उन सब पता चलेगा खसरा है, क्पॉनी है, नकल है अधी चीजों को बताते हैं को पबलुक को जो है समय लिमट में ही समय देवा देते हैं पुछ सामान ने पिर करिया, मगर अगर माल लीजिए किसी के खस्रे में दुरूस्ती कराना है, या किसी को अब किसी का जमीन से सम्बंद बिवादित है और उस आविदन को या उस प्रकरण को लेके जब वो अपने इन राजस्वधिकारियों और राजस्वकारयाला जब जात किसे थी, आपने प्रकास जाला परपिलाली को लेकर इसी बीच हमारे बास एक किसाल आए हुए हैं, हम उनसे भी पूछना चाहते हैं कि आपको राजस्व विभाग से सम्बंद किन परिश्य यहों का सामने करना पड़ रहा है, आईए, क्या नाम है आप? क्या समस्या है, आप समस्या बताईए, किन समस्याओं के आप की से थी, सर मेरा मकान तैसिल दार और पटवारी मेडम ने दबंग लोगों के कहने पर तोड़ दिये गया, तो सर मेरे वो चक्कल लगा रहा हूं, मैं, अच्छा, जी, एस्दियम साब कहां भी अपील की मैंने, जी, एक बहुता प्रीटिया, जी, डी इस्दिय देते हैं, जी, पेसी देते हैं, वह क्या है आपकी साब, अब हाज़े ही हुगा ये कि, मैं से पूछी का आपका मकान है, तो मैंने बुला हां है, से आनों का है, इंदरा आवास वाला है, तो उसी में रह रह रहे हैं, पनी क स्केप दो कमरा है उसमें अब मेरा मकान आने वाला है इंदरा आवास का तो सरम में कहां जाओं कहां मकान बनाओं और आप अभी हमें थोड़ी देर पहले बता रहे थे कि बिना सूचना दिये जैसी भी लेकर प्रसासन की टीम पहुंची और आपके मकान को तोड़ दिया गया है बिना सूचना जी बिना आपको समय नहीं दिया गया तो बिलकुल आहां जी नहीं दिया गया है क्या वह लाप इन दिन की मौलत नहीं थी हम तो बहुत जाद अपीली बहुत परेशान है हम तो इसी बीच देख रहे हैं आप न्यूज 99 की टीम को यह अपनी राजस्त की का रहा है लगातार रही हैுम्तिसी यहाशी अरोप लगा रहे हैं इसी बीच हमारे बीच शमाच से वी और किसानों की जने तेजी समस्यां को लेकर हमेशी भडटे रहने वाले बावूलाल पड्यदी हमाएं क। बीच उपस्तेर रहने हैं वह τουलाल जी से कहना चाहते का आप भी किसान को संबयें समस्यां उड़ी समस्यां को और रहें किसाल मतलब कितना परिशाल हो रहा है इस बात को आप दोड़ा प्रताश दालेगा जब चिनकी बांध में बैठे हुए गूर्पुर करेली विकास खंड में जो किसान है प्रभावित किसान है उस समय जब राजसु बिभाग का अमला किसानों की समस्याओं को लेकर वहां क्योंकि लोगों के भूमी अधिकरान संबंदी जो समस्या है बांध से प्रभावित लोग है तो उस समय बात आई कि बटांकन नहीं हुआ किसी का सीमांकन नहीं हुआ कहीं फोती नहीं चड़ी तो राजसु बिभाग अमला ने ये बात को सुईकार किया बोले हमारी ये गं वह जो सके वहां पर बड़ी स्क्राइब करेली तैस्रिंदार महुदै भी उपलत थे तो उन्होंने आधे शित्या अमला जो था उनका कि ये तुरंत कारवाई की जाए क्योंकि बड़ी बात है ये ये कारवाई जब बन रहा है बांध का काम चालू हो गया इसके बाद में एककी तो दूसी चीज संब्ज में भूमियादी की संबंढे सिकायत से समंदी नोट पैसे अभी पंद्रा दिन पहले एक माह पहले किसानों को दिये जाए किसान बैंक चिंतित है यह अमला यह यह किसान चाहें का हमारे खेट की नाब जोग हो हमारी फोती चड़ जाए तो ये तो जूता चपल घिसने वाली बात है एक सालों से किसान भटकता रहता है परसासल ने अपनी और से विग्यप्ती भी जारी की कि वाई हम आपकी नापतौल जमीन की करा रहे हैं परसासल बचाओं की मद्राम आगे आपके आपनी जारी की किसी को कुल समस्या हो तो आकर के समस्या दरज करा मात्रों वहां पर ओपचा होती है राजय सुभभाग किसी भी आविदन पर निस्पक्ष कारवाई नहीं करता है। निस्पक्ष कारवाई करता है।